NCERT, NCERT exemplar, reference books, samplepapers, ये सब जलाकर फेंक दो। और अगर मैं तुमसे बस एक लाइन में पूछूं कि class10th टॉपर बनने के लिए तुम्हें क्या चाहिए, तो तुम्हारा आंसर होगा भैया एक मैजिक, कि जो भी क्वेश्चंस मैं आज लगा रहा हूं वो कल एग्जैक्टली सेम क्वेश्चंस या उस टाइपोलॉजी के, उस टाइपोलॉजी पे बेस्ड क्वेश्चंस मेरे एग्जामिनेशन हॉल में आ जाए। अब ये मैजिक तभी हो पाएगा जब तुम cbse का paper मेकिंग पैटर्न समझ सकते हो कि cbse paper कैसे सेट करता है, कहाँ से क्वेश्चन उठाता है, और इस साल जो उसने बोला है कि 50% कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस आएंगे, इसमें एग्जैक्टली कौन-कौन से क्वेश्चंस, कहाँ-कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, और यही देखने वाले हैं इस वीडियो में। हर सब्जेक्ट को एनालाइज करेंगे डीपली, सब कुछ एनालाइज किया है cbse के एग्जामिनर्स के साथ बैठ के, तो प्लीज ये वीडियो एंड तक देखना।
akshay के साथ padhle सीनियर्स को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
क्या हाल padhle गैंग, जैसे ही तुमने एंट्री ली class10th में, वैसे ही cbse ने एंट्री ले ली थी तुम्हारी जिंदगी में। और सबसे पहला योगदान cbse ने किया class10th का लेटेस्ट सिलेबस निकालकर। सिलेबस में थोड़े बहुत रिडक्शन थे जो तुमने नोटिस कर लिए, और उसी सिलेबस के सरिकुलम में, उसी पीडीएफ में ये मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन था जो कैटेगरी वाइज था। बट अगर तुम सेम cbse की वेबसाइट पे जाओ और पास्ट ईयर पेपर्स, यानी पिछले साल जो पेपर्स आ चुके हैं उन्हें निकालो और एनालाइज करो, तो एक पैटर्न मिलेगा कि कुछ चैप्टर से स्पेसिफिकली सिर्फ एमसीक्यू, कुछ से सिर्फ वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस, कुछ से सिर्फ शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चंस, तो कुछ चैप्टर से, कुछ जिने चुने चैप्टर से ही सिर्फ केस बेस्ड क्वेश्चंस बार बार उठ के आते हैं। अब ये पैटर्न मैंने पूरा एनालाइज कर लिया है और आगे वीडियो में तुम्हें समझाऊंगा, लेकिन उसके पहले cbse की जो जो हरकतें हैं सब कुछ हम मैप करेंगे, सब कुछ ट्रैक करेंगे। सबसे पहली चीज सिलेबस रिलीज कर देना। दूसरी चीज आती है लेटेस्ट पैटर्न रिलीज करना। 50% competency, 30% subjective and 20% objective question. अब ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस भी सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव या केस बेस्ड क्वेश्चंस ही रहेंगे, क्योंकि जब भी तुम paper देखोगे यही तीन सेक्टर में paper बटा होता है, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव एंड नीचे केस बेस्ड क्वेश्चंस। बट एग्जैक्टली क्या स्पेशल है इन कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस में जिसका 80 में से 40 मार्क्स का रिटन paper आ रहा है। और इसे ध्यान से समझने के लिए अपना paper ध्यान से समझो कि पहले Science में आते थे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में सिंपल सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस, जैसे एक चार ऑप्शंस दे दिए तो उसमें से एक करेक्ट, बट अब आने लग गए हैं ज़्यादा वॉल्यूम में मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस। एक्टिविटीज से उठाकर एमसीक्यूज तुम हर बार के samplepapers में देख सकते हो अब। और तो और डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस ड्रॉ करने को नहीं, इंस्टेड एमसीक्यूज में थोड़ा सा घुमा करके अब डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं। उसी तरह Social Science में देखोगे तो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस तो कोई भी नोटिस कर लेगा, बट जब हमने cbse के प्रीवियस एग्जामिनर से, एक्स एग्जामिनर से जो पहले कॉपीज चेक कर चुके हैं, डिपार्टमेंट में ऑलरेडी रह चुके हैं, उनसे बात की, तो पता चला कि अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पिछले एक साल से, स्पेशली इस साल के samplepapers और प्रैक्टिस पेपर्स में देखोगे कि ऑर्डर बेस्ड एमसीक्यूज आ रहे हैं कि एक चार लाइन दे दिए वन टू थ्री फोर, अब इसको एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज करो। और हिंट बेस्ड क्वेश्चंस, यानी कुछ चीज़ के बारे में हिंट दे दिया, अब ये हिंट के अकॉर्डिंग इसको पहचानो नीचे दिए गए ऑप्शंस में से। इस तरह के एमसीक्यूज बिल्कुल न्यू हैं, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न के हैं, जिनको बोला जा रहा है competency based questions. And specifically subjective questions की अगर हम बात करें स्टार्टिंग विद Science, तो Science में real life application based questions काफ़ी सारे देखने मिल जाएंगे। सैंपल पेपर में क्वेश्चन 23, क्वेश्चन 32 और प्रैक्टिस पेपर में ऐसे कई सारे क्वेश्चंस। अब इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना ही होता है कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना। सिमिलरली Social Science में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस तो आ ही रहे हैं, बट कुछ चैप्टर से उठ के आएंगे ग्राफ बेस्ड और टेबल बेस्ड क्वेश्चंस। इनकी प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। जैसे सैंपल पेपर में तुम्हें क्वेश्चन नंबर 29 दिख जाएगा और ऐसे कई क्वेश्चन प्रैक्टिस पेपर में भी दिख जाएंगे। और मैथ्स में again previous year questions based बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे और दो चार पांच tricky question for that toppers horizon. But ये चीज़ें मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सारे एनालिसिस के बाद ये पता करना कि जो भी बुक, जैसा मैंने शुरू में बोला था, एनसीईआरटी हो, एग्जाम्पलर हो, रेफरेंस books हो, samplepapers हो, जो भी तुम पढ़ रहे हो, उस सोर्स में क्या एक्टिविटीज बेस्ड क्वेश्चन Science के इस तरह से हैं, क्या रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चंस इस टाइप के हैं, क्या multiple correct question, diagram based question इस टाइप के हैं। ये सारे क्वेश्चन मैंने खुद एक्सपर्ट्स के साथ बैठ के डिजाइन किए हैं। सिमिलरली Social Science में इमेज बेस्ड क्वेश्चन तो चलो तुम्हें मिल जाएंगी, बट क्या कुछ स्पेसिफिक चैप्टर से ग्राफ बेस्ड, क्या कुछ स्पेसिफिक चैप्टर से टेबल बेस्ड क्वेश्चन इस तरह के, और ऑर्डर बेस्ड क्वेश्चन, ऑर्डर करने वाले, रीऑर्डरिंग वाले सीक्वेंस में, और क्लू हिंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं। और मैथ्स में तुमने जो भी बुक ली होगी वो प्रैक्टिस पेपर रिलीज होने के पहले ली होगी। क्या प्रैक्टिस पेपर में जो लेवल के क्वेश्चंस हैं उस पे बेस्ड क्वेश्चंस तुम्हारी बुक में हैं? सीरियसली क्वेश्चन योरसेल्फ, अगर तुम किसी पब्लिशर को पैसा दे रहे हो तो ये सब कुछ तुम्हें मिलना चाहिए। एडिशनल प्रैक्टिस पेपर पे बेस्ड पैटर्न पे क्वेश्चंस मिलने चाहिए और samplepapers in that same book मिलने चाहिए। और अगर हम बात करें स्पेसिफिकली सब्जेक्टिव और केस बेस्ड क्वेश्चन की, तो इस तरह के real life application based question Science में, इस तरह के क्वेश्चन Social Science में, चाहे वो स्टेटमेंट बेस्ड हो या घुमा करके आ रहे हो, और मैथ्स में पीवाईक्यूज के साथ साथ थोड़े से घुमाने वाले क्वेश्चन, ट्रिकी क्वेश्चंस जैसे ये तुम्हारे सामने है, and case based from all important topics. But सारे क्वेश्चंस मैं तुम्हें क्यों दिखा रहा हूं और एग्जैक्टली क्या दिखा रहा हूं, कहां मिलेंगे सारे क्वेश्चंस?
तो एक लाइन ध्यान से समझ लो मेरी, एक लाइन में एक बात बताना चाहता हूँ कि तुम्हें अगर मैं ये सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड भी कर दूँ ना, दे भी दूँ तुम्हारे घर तक आकर, तो जब तक तुम्हें एक प्रॉपर पैटर्न नहीं मालूम होगा, एक ग्राफ नहीं मालूम होगा कि कौन से चैप्टर्स पहले करूँ, कौन से चैप्टर्स बाद में करूँ और क्वेश्चंस कितने किस दिन करने हैं, बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल नहीं मालूम होगा, तो तुम कम से कम टाइम में अपना सिलेबस कंप्लीशन बोल लो या रिवीजन बोल लो, कभी भी नहीं कर पाओगे। जिसके लिए ये सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए हमने first time ever in India एक डे वाइज शेड्यूल्ड बुक बना दी है class 10th के लिए। बुक का नाम है 33 days challenge. Day 1 to day 33 topic wise content बटा हुआ है तीनों सेक्टर्स में, चाहे ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो या हो case based questions. For example, अगर तुमने एक चैप्टर ओपन किया तो सबसे पहले पेज पे तुम्हें दिख रहा होगा वो एनालिसिस जिसकी मैं बात कर रहा था कि किस टाइपोलॉजी के क्वेश्चंस आ रहे हैं। फिर फ्लो चार्ट जिसके नीचे कुछ सजेशंस लिखे हुए हैं कि कहाँ कहाँ ध्यान से पढ़ना है। फिर आगे तुम्हें मिल जाएगा डे 1, स्टार्ट हुआ डे, उसमें जो जो पढ़ना है एक दिन में बस वहां तक में रुक जाना है, जहां से स्टार्ट होगा ये डे 2। फिर आगे बढ़ते जाओ, मिलेगा डे 3। पूरा डे वाइज शेड्यूल्ड है ये कंटेंट। और टी वन टी टू यहाँ पे डिनोट करता है टॉपिक 1 टॉपिक 2 कि एक भी टॉपिक से क्वेश्चन मिस ना हो। यहाँ तक कि केस बेस्ड क्वेश्चन भी हमने एक एक टॉपिक से उठाकर बना दिया है, जो जो टॉपिक से केस बेस्ड क्वेश्चन उठ के एक चैप्टर से आ सकते हैं साल। बिल्कुल एनालाइज करके बनाया है, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाले हैं, जैसे क्वेश्चंस तुम्हारे samplepapers और प्रैक्टिस पेपर में रिलीज किए cbse ने। ये देख सकते हो, ये लेबल्स दिखा रहे हैं कि ये कितने सारे कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस हर चीज में, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो और केस बेस्ड में भी डाल दिए गए हैं। और ये बुक को जब मैं बोलता हूं कि 33 डेज चैलेंज है तो I mean it, 33 days में ये बुक खत्म कर सकते हो, क्योंकि 3 महीने लगे हैं इसे डिजाइन करने में। फिर उसके बाद 15-20 दिन हमने ये स्टूडेंट्स के पास छोड़ दी बुक, अलग-अलग जगह के लोगों को, अलग-अलग कैटेगरी के स्टूडेंट्स को, सिर्फ टॉपर्स नहीं, एवरेज स्टूडेंट्स को भी। और उन्होंने खुद देखा है, खुद मैसेजेस आए हैं कि भैया ये पॉसिबल है। शुरू के 10-15 दिन आगे पीछे करके उन्होंने चलाए, देखे कि हाँ ये पॉसिबल है, क्योंकि हम लोगों ने एनसीईआरटी के इंडेक्स को फॉलो ना करके खुद का एक इंडेक्स, खुद का एक चैप्टर सीक्वेंस फॉलो किया है कि तुम नेक्स्ट 33 डेज में एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व कर लो। और सिर्फ क्वेश्चंस नहीं, answers, explanation, free advice, mnemonics के बॉक्सेस, हर एक चीज मिल जाएगी यार, जो भी मैंने पिछले 3 साल के एक्सपीरियंस में और हमारे साथ काम कर रहे टीचर्स ने अपने 10-15 साल के एक्सपीरियंस में class 10th के बारे में, cbse के बारे में जाना है। और सिर्फ इतना ही नहीं यार, अगर मैं तुम्हें कोई चीज दे रहा हूं तो वन स्टॉप सॉल्यूशन होगा। इसी बुक के अंदर 33 डेज का चैप्टर वाइज कंटेंट होने के साथ ही साथ है samplepapers based on the latest practice paper release in September. और ये सारे samplepapers के बाद भी एक्स्ट्रा samplepapers तुम्हें क्यूआर कोड स्कैन करके हमारे ऐप padhle akshay ऐप पे फ्री में मिल जाएंगे। वहीं तुम्हें नोट्स, क्विज, हर एक चीज मिल जाएगी, यानी पूरा ऑनलाइन सपोर्ट भी मिल रहा होगा। और ये सब कुछ अमेजन पे बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे मिलेगा। लिंक मैं बुक के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस टाइम अगर तुम पहले खरीदोगे तो फर्स्ट 500 स्टूडेंट्स के लिए, हमारी padhle गैंग के लिए एक स्पेशल ऑफर पे, स्पेशल प्राइस पे ये बुक मिल जाएगी। और हो सके तो प्लीज पूरा बंडल खरीदना ताकि तीनों सब्जेक्ट्स तुम 33 डेज में बिल्कुल स्वाहा कर दो। और लास्ट में सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा कि अगर नेक्स्ट 33 डेज बैठ के लगा ली ना ये बुक, तो रिजल्ट वाले दिन तुम्हारे पेरेंट्स से प्राउड कोई नहीं होगा तुम्हारे लिए। और उनकी उस स्माइल से बढ़कर ना इस बुक का प्राइस है, ना तुम हो और ना ही मैं हूं।